हेलो अब्रिवान तो ये देखे अभी आज है दिन वेटनेस्टे का और अभी हम लोग जो है दिन के टाइम पे हम अभी सो रखेते लंच करके और अचानक से देखे पूरे घर में हमारा जो है धुआ धुआ सा फैल गया था तो दिखाती हुमें आपको कि क्या हो गया था और तरके मारे जो है मेरी हालत खराप हो गई थी अकेले भूती ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है घर में तो ये देखे क्या हालत हो गई है मेरी कीचन की सिर्फ वो भी मेरी लापरवाई के कारण और अगर मैं थोड़ा सा ध्यान देती तो ये नहीं होता आज तो ये देखे नीचे लग गया था और अगर थोड़ी देर और हो जाती तो पूरा जो है गैस आग पकड़ लेता इधर से और फिर पूरी आग लग जाती पूरा धुआ तो पूरे घर में भारी गया था तो ये देखे किस तरह से थोड़ा सा धुआ मैंने अभी पानी डालके कम कर दिया ह तो आभी जो है सावा चार बजिया है ये देखे धुआ पूरा गैस जो है जलिया है पूरा धुआ पढ़िया है देखे आवाज भी नहीं आ रही है और ये देखे टाइम अभी तो अभी देखे यहां पर टाइम हो रहा है सावा चार और हम सोगे ते तीन बजे और कीचन में देख सकते हैं कीचन की हालत तो देखे यहां पर पूरा पतिला जो है दूद का जल चुका है एक किलो दूद हम लगाए रहता है और हमेशा मौनिंग में हमारा दूद आता है लेकिन आज नहीं आया तो आभी जो है इसकूल से आते टाइम जो है मैं ये दूद लेके आई थी और लंच करने के बाद या जो है दरवाजा बंद कर दिया की चन का और यहां पर देखे बच्चे अब इसा ही रखे हैं और मैं भी यहीं पर सो रखी थी तो जैसे मुझे स्मेल सी लगी तो मैं बाहर आई और फिन मैंने कीचन का जब दरवाजा खोला तो पूरा धुआ से जो है कीचन भरावा था सार रूम में भी फैल गया और उसमें मुझे कुछ समझ में नहीं आया तो मैंने फटावाट से खिरकी दरवाजे खोले फैन चलाया और थोड़ा सा जब धुआ कम हो गया तब मैंने सोजा कि चलो अब मैं वीडियो भी बना लेती हूं उस टाइम पर ते कुछ समझ में नहीं आता है तो यह देखिए तो अभी देखिए 15-20 मिनट से उपर हो चुके हैं लेकिन धुआ अभी भी देखिए इसमें पूरा आ रहा है क्योंकि पूरा यह जल चुका है तो यह देखिए पूरे जो है आग पकड़ ली थी उसके अंदर सारे दूद्ध ने तो मैं देखिए दिखा रहे थी चाकु से और यह देखे जो पूरा जैसे आग जलती है उसी तरह से देखे पूरे आग लगी वी है इसके अंदर कोईला टाइप का ये देखे इस तरह से बन गया है तो ये मैंने जो है खाना खाते टाइम लग दिया था पौने दो दो बजे दूद और अभी देखे सवाज चार तक जो अभी अभी सोई थे तो मैंने उठाया नहीं, तो ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है, तो आप लोग पहुत ध्यान दीजेगा, लाइट और गैस में कभी कभार इस तरह के हो जाते हैं, कभी भी नहीं हुआ था अभी इस तरह के जो है, जो है कई बार हो जाता है, दूद रखे हम बूज आते हैं, लेकिन इतना लंबा, मतलब 1.45 पे हमने साय से लंच किया होगा, और उसे मुझसे लग रहा है, दो बजे से पैली ही मैंने रख दिया था दूद, फिर हम लंच कर गे, अंदर चरेगी और वेटी ने ये दरवाजा यहां पे बंद कर दिया था, इस तरह से, और फिर दूआ आया, तो मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया, कुछ दिखाई नहीं दिया, कि कहां से आ रहा, इसमेल तो लग रही थी मुझे, लेकिन मुझे लगा कि लोगे घर में बतानी कुछ बन रहा होगा, फिर मैरे का बच्चे सो गए, मैं भी सोती हूँ, एक राउ को भी दुख हुआ होगा कि मेरे साथ देखे बड़ा हाथ सा होते होते जो है टल गया है, और आप लोग बिल्कुल भी लापरभाई ना बढ़ता है अपने अपने घरों में, यही मैं सबसे कहना चाहूंगी, और बस यहें पर अपना व्लॉग जो है, एंड करूंगी, क्यो तो थोड़ा सा उसको जो है साफ करती हूं की जन में दुखा को जो है बाहर करती हूं